जब भी आप यहाँ पर ZArcher application के अंदर जब भी आप कोई भी zip file extract करते हैं तो आपको ऐसी problem आती है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह ऐसी problem क्यों आती है इसे कैसे fix करना है बता हूँगा इस वीडियो में तो इस वीडियो को ध्यान से देखेगा और last time तक देखे अगर guys अब skip करेंगे वीडियो एक बढ़ाएंगे तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएंगा तो चलिए शुरू करता है तो यहाँ पर आपको बोलता है operation completed with errors ऐसा बोलता है और यहाँ पर आपको बोलता है जो भी यहाँ पर zip file का नाम आ जाता है यहाँ पर आपको बोलता है unexpected end of archive data error ऐसा आपको बोलता है तो इसे copy करेंगे तो बाहर आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको बोलता है यह इसलिए बोलता है क्यों कि जो भी यहाँ पर zip file होती है वो guys corrupt हो गई होती है corrupt होने के वुझे से जब आप यहाँ पर extract करेंगे तब आपको ऐसी प् extract नहीं होता guys बिल्कुल भी यानि कुछ files जो इसे वो extract नहीं होते जो भी files होते हैं वो corrupt हो गए होते हैं और जैसे आप यहाँ पर zip file जब extract कर देते हैं तो जो extract करेंगे files होते हैं वो properly नहीं होते guys आप यह run नहीं करेंगे properly तो आपको इस बात का धिहां डगना होगा अगर आपको इसे fix करना है तो आपको zip file अच्छे से यहाँ पर लेना होगा without corrupted file लेना होगा zip file तो zip file के अंदर ही files कुछ corrupted होंगे इसलिए extract होने के बाद आपको इसी problem आएगी तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा आपको एक मतबाद दूसरे application से भी try करना होगा अगर आपक आपको आपको समझाए होगा अगर उड़े अच्छा लगा तो लाकिज़े शेयर कीजियो चैनल को सब्सक्राइब करना हो देलियो thank you very much